नमस्कार आप सभी को। बात करते हैं हम BARC skill test की, यानी कि न्यू बैच स्टार्ट हो गया है, एक बैच ऑलरेडी स्टार्ट चल रहा है, दूसरा बैच 18 तारीख से स्टार्ट है, जिसमें आपके पास में electronics, electrical, diesel fitter, RSC, automobile जो मैकेनिकल ट्रेड वाले हैं सभी का skill test चालू है। तो बात करें हम लोग इलेक्ट्रिकल एंड electronics की, तो 18 तारीख से ये नया बैच है। इसमें स्किल, BARC स्किल में क्या आता है उसके बारे में बात करें तो पहले बात करते हैं हम इसी ब्रांच की, electronics ब्रांच की। तो इसी की बात करें तो देखो इसी वाले में क्या कौन-कौन से प्रैक्टिकल होते हैं। बेसिकली सभी जो आईटीआई की ट्रेड की बुक में जो प्रैक्टिकल है वो सभी प्रैक्टिकल होते हैं, बट उससे रिलेटेड देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से टॉपिक पे इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे बात करें हम रेक्टिफायर का, electronics में बात करें, इलेक्ट्रिकल में भी है ये प्रैक्टिकल, यानी कि रेक्टिफायर का इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट की बात करें रेक्टिफायर का। रेक्टिफायर में आपसे कोई सा भी पूछ सकता है, कोई सा भी प्रैक्टिकल, यानी कि रेक्टिफायर एक केवल एक टॉपिक है रेक्टिफायर, लेकिन इसके 3 से 4 प्रैक्टिकल हैं, जिसके अंदर आता है हाफ वेव रेक्टिफायर, दूसरा आता है सेंटर टेप रेक्टिफायर, रेक्टिफायर, तीसरा आता है तुम्हारे पास में ब्रिज रेक्टिफायर। अगली अगर बात करें यानी कि थ्री फेज रेक्टिफायर, इनको यूजिंग गेट कर सकते हैं, यानी कि यूजिंग डायोड कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे एक टॉपिक को हमने बात किया electronics में, जैसे रेक्टिफायर बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल है। अगली अगर हम बात करें, जैसे एक डिजिटल की बात करें तो लॉजिक गेट वाला है, लॉजिक गेट्स, लॉजिक गेट इसको पूछ सकता है तुम्हें आईसी के आधार पर बनाना, यानी कि जो भी जो सा गेट है उसको आईसी को यूज करते हुए उसको लॉजिक गेट को सत्यापन करना। जैसे हमारे पास में कौन कौन से लॉजिक गेट हैं, इन सभी के प्रैक्टिकल आते हैं। Not gate, और गेट, नैंड गेट, एंड गेट कर दो। अगली अगर बात करें नॉर गेट, नैंड गेट। अगले इससे आगे की ओर बात करें हम लोग तो क्या करते हैं, देखो XOR gate, XNOR gate. अब इन प्रैक्टिकलों को आपको आईसी के अकॉर्डिंग यूज करके पूछ सकता है, या तुमसे डायोड लगा के पूछ सकता है, या ट्रांजिस्टर से पूछ सकता है, या साधारण पूछ सकता है, आपसे इन गेटों के प्रैक्टिकल के बारे में पूछ सकता है। अगली अगर हम बात करें कि जो इम्पोर्टेंट है इलेक्ट्रॉनिक्स में वो देखो, यानी कि टाइमर फाइव फाइव आईसी, आईसी फाइव फाइव भी बोल सकते हो इसको, आईसी फाइव फाइव, ओपैम, ओपैम सात सौ इकतालीस, कोई से भी प्रैक्टिकल आ सकते हैं, बीजेटी, ट्रांजिस्टर, एफईटी, मॉस्फेट, यानी कि हमें बेसिकली सीक्वेंस से लेके ये प्रैक्टिकल करवाने हैं बार्क स्किल के लिए। ये स्किल से रिलेटेड जितने भी एग्जाम होते हैं, जैसे इसरो हुआ, डीआरडीओ हुआ, बारक हुआ, ठीक है, घैल हुआ, इन सभी में जिसी में भी skill test है, इन सभी में ये प्रैक्टिकल काम में आते हैं। और ये आईटीआई की जब आप ट्रेड पास करते हो तो थ्योरी के साथ साथ जो प्रैक्टिकल होते हैं वो सभी प्रैक्टिकल होते हैं। यानी कि इन्हीं की हम बेसिकली बात करें तो देखो प्रैक्टिकल आप कैसे पूछ सकता है आपसे। अगर पहले अगर एक प्रैक्टिकल की बात करूं कि तुमसे पूछे कि विभिन्न लॉजिक गेटों का अध्ययन कीजिए, या तुम कोई सा भी एक गेट ले लो कि मैंने एक गेट ले लिया अभी तुम्हारे पास में, कि मेरे पास में गेट है आईसी नॉट, आईसी का उपयोग करके आईसी चौहत्तर चार यानी कि सेवन फोर जीरो फोर आईसी का यूज करते हुए मुझे कौन सा गेट बनाना है अभी, नॉट गेट बनाना है। कौन सा गेट बनाना है? देखो फर्स्ट अगर आपको एक प्रैक्टिकल की बात करें, आपसे बोला गया कि आप आईसी, आईसी सेवन फोर जीरो फोर का उपयोग करके, का उपयोग कर नॉट गेट का अध्ययन कीजिए।
यानी कि सबसे पहले अगर मैं इन गेटों की बात करूं आपसे, तो आप इसको क्या करोगे, सबसे पहले आप क्या लिखोगे, उद्देश्य लिखोगे भी, इनका क्या करोगे भी, इन गेटों की बात करें तो सबसे पहले आप इनका क्या लिखोगे, उद्देश्य लिखोगे। उद्देश्य के बाद में कि आपने जो उपकरण यूज में लिए वो लिखोगे। उसके बाद में अगर आपसे पूछा जाए कि आपने और क्या क्या उपयोग किया, यानी कि इसकी ट्रूथ टेबल लिखोगे, उसके बाद में इसकी सावधानियां लिखोगे और उसके बाद में इसका रिजल्ट लिखोगे, ठीक है। और इससे आप जांच करोगे कि हमने कौन सी आईसी ली और किसको हमने कैसे कैसे किया है। तो इसकी बात करते हुए देखो, हम बात करते हैं सबसे पहले कि आईसी का अध्ययन करके हम सबसे पहले आवश्यक चीजें लेंगे इसमें कि कौन कौन सी चीज हमें यूज में ले रहे हैं, तो वो चीज की बात करेंगे। फर्स्ट कि आईसी सेवन फोर जीरो फोर का उपयोग करके नॉट गेट का अध्ययन कीजिए। तो सबसे पहले हम इसकी सारी कार्य विधि के बारे में बात करेंगे। तो बात करते हैं फर्स्ट, देखो यानी कि आप यहाँ पे क्या-क्या लोगे, कौन से कौन से उपकरण यूज में लोगे इसमें आईसी का अध्ययन करते टाइम। तो देखो फर्स्ट एंड फर्स्ट बात करें इसकी, फर्स्ट आपने इसमें उद्देश्य लिखोगे पहले। उद्देश्य क्या है तुम्हारे पास में कि आपने जो क्वेश्चन दे रखा है वो का वो लिख दोगे, यानी कि आईसी सेवन फोर जीरो फोर का उपयोग कर, कर नॉट गेट, कर नॉट गेट का अध्ययन करना उद्देश्य हो गया। दूसरे आपका इसका लिख दोगे भाई जो सामग्री है आपके पास में, कि आप इसकी कौन कौन सी सामग्रियां इसमें यूज ले रहे हो, कि आपके पास जो सामग्रियां हैं वो देखो, सामग्री में आपने ले लिया भाई। दूसरी अगर मैं बात करूं यानी कि सामग्री क्या क्या उपयोग में लिया, सबसे पहले तो हम क्या लेते हैं उपयोग में भाई, मल्टीमीटर लेते हैं कनेक्टिविटी ज्ञात करने के लिए। क्या लेंगे, एक मल्टीमीटर लेंगे। क्या लेंगे भाई, एक मल्टीमीटर लेंगे। एक मल्टीमीटर ले लिया। उसके बाद में हमने ले लिया ब्रेड बोर्ड, ब्रेड बोर्ड पे कर रहे हैं तो ब्रेड बोर्ड ले लेंगे। अगला हमने ले लिया भाई स्विच ले लिया।
दो स्विच ले लिया हमने। अगला हमने ले लिया बैटरी, 12 वोल्ट की बैटरी ले ली, यानी कि कितने की ले लें, 12 वोल्ट की ले लें, काफी रहेगी। उसके बाद में हमने ले लिया भाई एलईडी ले लिया। इसके बाद में हमने आईसी ले ली। आईसी कौन सी ली भाई हमने, 7404 की ली। उसके बाद में हमने ले लिया कनेक्टिविटी तार लिए आवश्यकता के अनुसार। कौन से वायर लिए भाई, जो वायर लिए, जो कनेक्टिविटी जो जोड़ने के लिए, जोड़ने वाले तार लिए या कनेक्टिविटी तार या कनेक्टिविटी तार लिए इत्यादि। हमने ये सामग्री ले ली, ये उपकरण ले लिए, ठीक है। अब बात आती है इससे आगे की कि कार्यविधि सर्वप्रथम क्या करेंगे भाई। सर्वप्रथम हमने देखा कि कार्यविधि की बात करें तो देखो आगे, देखो अगला हम बात करें भाई इसका कि थर्ड पॉइंट क्या है, कार्यविधि। कार्यविधि में हमने क्या किया भाई, कार्यविधि की कैसे क्रिया करता है उसके बारे में बात किया। सर्वप्रथम हमने क्या लिया भाई, गेट लिया। कौन सा, नॉट गेट. कौन सा गेट लिया भाई, नॉट गेट लिया। ये हमारे पास में गेट है, ये आउटपुट है, ये इनपुट भाग है और ये कौन सा भाग है, आउटपुट भाग। ये इधर इनपुट भाग है और यहाँ पे हमने क्या किया, आउटपुट भाग है। यहाँ पे इस गेट पे हमने वन दिया तो आउटपुट हमारे पास जीरो आया। यदि हमने इनपुट में क्या दिया, जीरो दिया, तो आउटपुट में क्या गया, वन आ गया। यानी कि ये लेवल चेंज कर रहा है, एज ये इन्वर्टर काम करता है। तो हम इसकी एक ट्रूथ टेबल बना देंगे। इसके बाद में क्या बना देंगे भाई, ट्रूथ टेबल बना देंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया भाई, एक ट्रूथ टेबल बनाई, यानी कि सत्यता सारणी ट्रूथ टेबल की बात करें, ये मेरे पास में इनपुट भाग है और ये मेरे पास में क्या है, आउटपुट भाग है। यहाँ पे हमने ए लिया इनपुट में तो आउटपुट में आया ए बार। इनपुट में हमने जीरो लिया तो आउटपुट में आया वन। इनपुट में यदि यदि इनपुट में हमने वन लिया तो आउटपुट में हमारे पास क्या प्राप्त हुआ, जीरो प्राप्त हुआ। क्या प्राप्त हुआ, जीरो प्राप्त हुआ। अगर इसकी सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले हम बोर्ड पर क्या करेंगे, कनेक्टिविटी करेंगे। इसकी कनेक्टिविटी करेंगे नहीं करेंगे। हमने जब आईसी लेते हैं तो देखो आईसी की बात करें तो हमारे पास हमने ये आईसी ले लिया। देखो आईसी को यूज करते हुए बात करें तो ये हमने क्या लिया भाई, आईसी लिया यहाँ पे कार्यविधि में, ये हमने एक आईसी ले लिया।
देखो ये हमने आईसी ले ली, इतनी पिन आईसी होती है, चौदह पिन आईसी होती है। मेरा थोड़ा सा सही नहीं बनना ये डायग्राम, आप एकदम बराबर बनाना। ये चौदह पिन आईसी होती है हमारे पास में। यहाँ पे देखो हमने एक नंबर दे दिया आईसी का, दो तीन चार पाँच छः सात, ये आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और ये फोर्टीन यानी चौदह। तो इस आईसी में हमने आईसी ले लिया, आईसी नंबर सेवन फोर जीरो फोर, ये आईसी ले लिया। तो हमेशा ध्यान रखना कि हमने जो आईसी ली है इसका जो ये चौदह नंबर आईसी पिन है इसको हम सप्लाई से जोड़ेंगे। किससे जोड़ेंगे? सप्लाई से। किससे जोड़ देंगे? सप्लाई से। अब अगर हम बात करें सात नंबर को क्या क्या कर देंगे हम? ग्राउंड कर देंगे। क्या कर देंगे? ग्राउंड कर देंगे, यानी कि ब्लैक जो ब्रेड बोर्ड लेंगे उसके सात वाले को ग्राउंड कर देंगे और सत्रह वाले को क्या कर देंगे हम? सप्लाई से जोड़ देंगे, यानी बैटरी से जोड़ देंगे। अब बात आती है कि हमने इस वन को अगर इनपुट लिया तो टू को हम क्या कर देंगे? आउटपुट कर देंगे। टू पर हम क्या कर देंगे? आउटपुट। अगर हमने तीन को इनपुट लिया तो हम फोर को क्या कर देंगे, आउटपुट। अगर हमने फाइव को इनपुट लिया तो सिक्स को हम क्या कर देंगे, आउटपुट। यदि हमने एट को आउटपुट लिया तो नौ को क्या कर देंगे, सॉरी एट को इनपुट लिया तो नौ को आउटपुट। अगर हमने ये कर दिया टेन को इनपुट लिया तो इलेवन को क्या कर देंगे, आउट। ये हमारे पास कनेक्शन होता है। इसको हम ब्रेड बोर्ड पे कैसे जोड़ते हैं, यानी कि हमने वायर लिया, ब्रेड ब्रेड बोर्ड लिया, ब्रेड बोर्ड लेते ही हमने इस आईसी को लगाया। आईसी को लगाने के बाद में इस आईसी का जो सेवन नंबर है उसको हम ग्राउंड से सप्लाई कर देंगे, यानी कि उस ब्रेड बोर्ड में एक पिन लगा रहता है और किट लोगे तो उस पर सब कुछ चीज बनी होती है, क्योंकि जो किट वाला डायग्राम ज्यादा आते हैं तो किट वाला सेवन को हम ब्लैक वाले पिन से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, और सप्लाई को हम सप्लाई वाली पिन से क्या कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे। फिर हमने क्या किया कि एक नंबर से हम क्या देंगे, सप्लाई देंगे, इनपुट देंगे, और दो नंबर को हम एलईडी जोड़ देंगे। दो नंबर पे हम क्या जोड़ देंगे, एलईडी जोड़ देंगे। इसके बाद में देखेंगे कि हमने दो नंबर पे एलईडी जोड़ा तो हमारे पास में क्या आ रहा है, यदि हमने वन पे इनपुट दे दिया तो हमारे पास आउटपुट नहीं आ रहा है, आउटपुट क्या नहीं हो रहा है, आ ही नहीं रहा है। अगर हमने इनपुट वन पे दिया तो हमने आउटपुट देखा कि हमने सप्लाई दी, ऑन कंडीशन में किया, यानी कि जो बल्ब किट पे जुड़े होते हैं वो ग्रीन ग्रीन होते हैं, तो अगर वो हमने ऑन कर दिया तो रेड हो गया, तो ऑन करने के बाद में एलईडी जल जाएगी, नहीं जलेगी, क्योंकि इस टेबल के अकॉर्डिंग आपने अगर वन देते हो तो एलईडी नहीं जलनी चाहिए, बल्ब क्या नहीं होना चाहिए, जलना नहीं चाहिए। अगर आप सप्लाई में जीरो दे रहे हो, क्या दे रहे हो, जीरो दे रहे हो, तो एलईडी आपकी जल जाएगी। क्या हो जाएगी, जल जाएगी। देखो इसकी एक कंडीशन और अच्छे से समझाती हूँ तुम्हें। जैसे ये तो थी आईसी की, यानी कि वहां की बात करें आईसी की सहायता से किया है तो हमने आईसी यूज करते हुए करेंगे, ठीक है, यानी कि उस पिन का सेवन नंबर को ग्राउंड कर देंगे और चौदह नंबर को सप्लाई कर देंगे। फर्स्ट को हम इनपुट से कनेक्ट करेंगे और सेकंड को हम किससे करेंगे, तुम्हारी इच्छा, इसमें से कोई सा भी गेट ले लो, कोई सी भी पिन ले लो। तो सेकंड को हम क्या कर देंगे, आउटपुट कर देंगे। अगर हम फर्स्ट पे जीरो देते हैं तो एलईडी जल जाएगी, यानी कि रेड हो जाएगी। अगर हम फर्स्ट पे वन देते हैं तो एलईडी नहीं जलेगी, ठीक है। अगर मैं इसकी प्रैक्टिकली बात करूं तो देखो ये आपके ऊपर एक बल्ब लगा हुआ है, देखो ना एक बार, और यहाँ पे आपने एक स्विच लगा दिया, क्या लगा दिया, स्विच लगा दिया। यहां से आपने सप्लाई दिया, आपने सप्लाई दिया तो देखो सप्लाई में क्या हुआ अभी, ये स्विच ए है, आपने ए लगाया। अब यहाँ पे देखो आपने ए बराबर जीरो दिया तो ये जो सप्लाई है सारी लंप में चली जाएगी, लंप है तो लंप क्या होगा, जल जाएगा। क्या हो जाएगा, जल जाएगा। आपने जीरो दिया तो ये स्विच खुला रहेगा तो ये से सप्लाई डायरेक्ट किसके पास में चली जाएगी, लैंप के पास में चली जाएगी। किसके पास में चली जाएगी, लैंप के पास में चल जाएगी। अगर आपने ए बराबर में वन दिया तो ये क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा, तो ये सप्लाई यहीं से आ जाएगी तो लैंप नहीं जलेगा। तो ये ही हमें अध्ययन करना है आईसी का यूज करते हुए। किसका यूज करते हुए, आईसी का यूज करते हुए अध्ययन करना है। तो इसके बाद में हम बात करेंगे, देखो आगे आगे की ये प्रैक्टिकल कार्यविधि होती है, इसको हम लिख सकते हैं कि हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे कि हमने आईसी लिखने का तरीका देखो कि हमने IC seven four seven four zero four ली, जिसका सेवन नंबर पिन को ग्राउंड कर दिया तथा फोर्टीन नंबर पिन को हमने क्या दे दी, सप्लाई दे दी। उसके बाद में हमने कोई भी दो पिन चूज किया, यानी कि इनपुट और आउटपुट वाला, तो हमने उसमें देखा कि हमने इनपुट जो इनपुट दिया उसको सप्लाई से इनपुट दिया, उसको क्या कर दिया, इनपुट देने के लिए हमने उसको नीचे जो किट लगा रहता है उस पर अप्लाई कर दिया और आउटपुट वाले के साथ में एलईडी जोड़ दी। आउटपुट वाले के बाद साथ में क्या जोड़ दी भाई, एलईडी जोड़ दी, ठीक है। उसके बाद में हमने क्या किया भाई, हमने जब जीरो दिया, इनपुट में हमने जीरो दिया तो एलईडी जल गई, यानी कि सत्य हो गया टेबल। और एलईडी अगर हमने इनपुट में वन दिया तो एलईडी क्या हुआ, जली नहीं। तो इसीलिए ये नॉट गेट ट्रूथ हो गया, सत्यता हो गई उसकी आईसी के थ्रू। लेकिन इसकी सावधानियां भी रखनी है। सावधानियां में आप क्या क्या करोगे कि ब्रेड बोर्ड पर सभी कनेक्शन ठीक से करोगे, ठीक है। परिपथ में सप्लाई ऑन करने से पहले परिपथ की जांच कर लेना, क्योंकि सभी परिपथों की सप्लाई ऑन करोगे तो उससे पहले क्या करोगे, जांच करोगे। और आईसी सेवन फोर जीरो फोर का उपयोग करके लॉजिक गेट नॉट गेट को हम क्या कर देंगे, सफलतापूर्ण अध्ययन कर लेंगे। रिजल्ट में क्या हो जाएगा, सावधानियां क्या होगी भाई, अगला अगर हमारा पॉइंट है तो क्या है, सावधानी का है। अगला पॉइंट है तो हमारे पास क्या है, सावधानियां। सावधानियां क्या है भाई, जो हमने ब्रेड बोर्ड किया है, जो ब्रेड बोर्ड लिया उसको हम ठीक से जांच करेंगे पहले, फिर उसको हम कनेक्शन करेंगे, ठीक है। सभी कनेक्शनों को जब सप्लाई देने से पहले हम उस कनेक्शन को चेक कर लेंगे कि ये कनेक्शन सही है या नहीं है। सप्लाई देने देने के बाद में हमारी सभी जो परिपथ है सभी को जांच कर लेंगे और उसके बाद में सप्लाई को ऑन करेंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे, सप्लाई को ऑन करेंगे और यूज होगा तभी हम ऑन करेंगे, अन्यथा हम उस सप्लाई को क्या रखेंगे, ऑफ रखेंगे। तो इसी के साथ जब हम आईसी देंगे, यानी कि आईसी कौन सी लेंगे, आईसी सेवन फोर ज़ीरो फोर का उपयोग लेंगे और उसके साथ में इस आईसी सेवन फोर ज़ीरो फोर से कौन सा गेट यूज कर लेंगे, हम नॉट नॉट गेट का अध्ययन कर लेंगे। कौन से गेट का अध्ययन कर लेंगे, नॉट गेट का। तो ये हमारे पास में सफलतापूर्ण परीक्षण हो जाता है और उसके बाद में हमारा क्या लिख देते हैं, रिजल्ट, यानी कि परिमाण, परिणाम, यानी कि रिजल्ट। रिजल्ट में लिख देंगे कि हमने सफलतापूर्वक आईसी सेवन फोर ज़ीरो फोर का उपयोग करते हुए नॉट गेट का अध्ययन सफलतापूर्वक कर लिया गया। तो इसी के साथ में हमारे इस तरीके से बहुत सारे प्रैक्टिकल होते हैं, हम सभी प्रैक्टिकल आपको लैब में ले जाके उपकरण दिखा के उसी के साथ हम आपको गेट का प्रैक्टिकल कराएंगे using LED, using diode, using transistor और लॉजिक गेट, ब्रेड बोर्ड के थ्रू और सर्किट के थ्रू सभी प्रकार की डिवाइसों को यूज करते हुए हम सभी आपको प्रैक्टिकल यथावत कराएंगे। जो एग्जाम से पहले यानी कि बारह की अभी रिजल्ट आया है कि एग्जाम स्किल की डेट नहीं है, उससे पहले जितने भी बच्चे पास हुए हैं electrical, electronics, diesel, fitter, automobile, सभी का Shriram technical classes skill test का बैच स्टार्ट है और उससे पहले भी बैच स्टार्ट हो चुके हैं। तो skill test के लिए सबसे बेस्ट कोचिंग है Shriram Technical Classes. तो जय हिंद, जय भारत।